Hello everyone and welcome. Excel का लेक्चर नंबर सिक्स में आज हम देखने जा रहे हैं कि हम कैसे डेटा जो है वो सेवरल वर्कशीट पर इंटर कर सकते हैं एट द सेम टाइम। मैं हूं majid shahab और आइए क्विकली स्टार्ट करते हैं। excel ओपन कर लेते हैं और आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक शीट है जिसका नाम है, नीचे लिखा हुआ आ रहा है शीट वन। मैं इस पर डेटा लिखना चाहता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि जितनी भी बाकी शीट्स हैं वो भी, उन पर भी डेटा जो है वो एट द सेम टाइम लिखा जाए। तो मैं सबसे पहले एक नई शीट ले आता हूँ। मेरी शीट के बिल्कुल साथ पे एक बटन नज़र आ रहा है प्लस का, आप देख सकते हैं। इसको मैं क्लिक कर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं now we have sheet to. इसी तरह मैं दोबारा क्लिक कर लेता हूँ शीट थ्री, शीट फोर, शीट फाइव एंड सो ऑन। जितनी भी आपको चाहिए आप शीट्स बना सकते हैं। ये जो शीट्स हैं इन पर मैं डेटा लिखना चाहता हूँ इन सब शीट्स पर। इनको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। सो इन सब शीट्स पर मुझे जो है वो डेटा लिखना है एट द सेम टाइम। अब आपके पास दो मेथड्स, दो आप कह सकते हैं कि ऑप्शंस हैं। पहला है कि आप रैंडम शीट्स पर डेटा लिखना चाहते हैं, जैसे मैं शीट नंबर वन पे, शीट नंबर थ्री पे और शीट नंबर फाइव पे डेटा लिखना चाह रहा हूँ फॉर एग्जांपल। सेकंड ऑप्शन आपके पास हो सकता है कि आपके पास जितनी भी शीट्स हैं हम सब पर डेटा लिखना चाहते हैं। तो मैं आपको दोनों के मेथड्स बता देता हूँ। सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं रैंडम शीट वाला। मैं चाहता हूँ शीट वन पे, शीट थ्री पर और शीट फाइव पर डेटा जो है वो लिखा जाए। तो हम कैसे करेंगे, शीट वन को सिलेक्ट करते हैं, कंट्रोल की प्रेस करेंगे हम कीबोर्ड पे। मैंने प्रेस कर दिया है कंट्रोल। शीट थ्री को मैंने एक दफ़ा क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर शीट थ्री और शीट वन जो है वो हाईलाइट हो गई हैं। ये आप देख सकते हैं ग्रीन कलर का अंडरलाइन आ रहा है इन पे। और इसी तरह मैं शीट फाइव के ऊपर भी कंट्रोल करके क्लिक कर देता हूँ तो तीन शीट जो हैं वो एक ग्रुप में आ चुकी हैं। आप ऊपर देख सकते हैं टाइटल बार पे कि मेरी बुक के नेम के साथ लिखा हुआ आ रहा है ग्रुप। इसका मतलब है कि ये अब आप जो भी काम करेंगे वो एक ग्रुप फॉर्म में होगा और इन तीन शीट्स के ऊपर होगा। सो मैंने एक ग्रुप बना लिया। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ फॉर एग्जांपल नेम्स, टैब की मैं लिखता हूँ एज, टैब, एड्रेस, टैब और मोबाइल नंबर। ये जो है मैंने अपना डेटा जो है वो लिख दिया और मैं इंटर कर देता हूँ। तो मेरा सारा डेटा शीट वन पे लिखा जा चुका है, आप देख सकते हैं। और अब मैं जाता हूँ शीट थ्री पर, वहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी डेटा लिखा गया। शीट फाइव पे गया तो वहाँ पर भी हमारे पास वही डेटा जो है वो लिखा जा चुका है। सो थ्री शीट्स है मेरे पास, रैंडम शीट्स थी, उन तीनों पे मैंने जो डेटा है वो लिखना था जो भी, वो तीनों पे लिखा जा चुका है। मैं इनको कर देता हूँ बोल्ड, मैं इनको कर देता हूँ सेंटर अलाइन और मैं इनको कुछ कलर भी कर देता हूँ। ठीक है, शीट वन पे मैंने ये काम परफॉर्म किया है। मैं शीट थ्री पे जा रहा हूँ, शीट फाइव पे जा रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि सब के ऊपर फॉर्मेटिंग जो है वो अप्लाई हो चुकी है। फॉर्मेटिंग इंशाल्लाह मैं आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा आगे, लेकिन फिलहाल मैंने बेसिक फॉर्मेटिंग की है। अब आपने ग्रुप बना लिया, अब आप जितने भी डेटा को लिखेंगे वो इन सब शीट्स पर लिखा जाएगा।
Now for example आपने सारा काम कर लिया और आप अब इस ग्रुप को ब्रेक करना चाहते हैं। आप देख सकते हैं अभी भी ग्रुप है, तो आप जो भी काम करेंगे सब शीट्स पे होगा। आप इस ग्रुप को ब्रेक करना चाहते हैं तो आपके पास ऑप्शन है कि जो अनसेलेक्टेड शीट्स हैं यहाँ पे, जैसे शीट टू है, शीट फोर एंड सो ऑन, जो कि सिलेक्ट नहीं है, इन पे क्लिक कर सकते हैं तो आपका ग्रुप जो है वो ब्रेक हो जाएगा। सो मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि आपका ग्रुप जो है वो ब्रेक हो गया। आप ऊपर देख सकते हैं कि टाइटल बार में ग्रुप जो है वो जा चुका है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि अगर हम लोग सारी शीट्स पर डेटा लिखना चाहते हैं तो क्या होगा। तो आप फर्स्ट शीट को सिलेक्ट कर लें, शिफ्ट प्रेस कर लें और लास्ट शीट पर एक दफ़ा आके क्लिक कर लें। शिफ्ट के साथ मैंने शीट फाइव पर आके क्लिक कर दिया है। अब मेरी सारी शीट सेलेक्ट हैं। लेट सपोज मैं यहाँ पे कुछ डेटा लिख रहा हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक मैंने डेटा लिखा है। बी कॉलम में फाइव रो से लेकर एट रो तक मैंने डेटा लिख दिया। अब मैं शीट टू पे क्लिक करता हूँ तो वहाँ पे भी डेटा लिखा गया, शीट थ्री पे क्लिक करता हूँ वहाँ पे भी है, फोर पे भी है एंड फाइव पे भी है। इस तरह आप लोग मल्टीपल शीट्स पर एट द सेम टाइम काम जो है वो कर सकते हैं, कंट्रोल के थ्रू भी और शिफ्ट के थ्रू भी। आज के लेक्चर में यही था। नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं किसी और टेक्निक के साथ इनसाइड excel. कोई भी सजेशन हो मोस्ट वेलकम, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। आप मुझे कमेंट्स में बताते जाइए जैसा भी आपको लेक्चर लग रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।